आज की इस प्रॉपर वीडियो में हम आपको instagram की तीन ऐसी ट्रिक बताएंगे जो आपकी समय को भी बचाएगा, साथ ही साथ आपके काम को भी आसान कर देगा। इसमें से आप हो सकता है एक ट्रिक के बारे में जानते होंगे, बट बाकी जो दूसरा और तीसरा ट्रिक है उसके बारे में मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आपको नहीं पता होगा। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आप instagram की ऐसी ट्रिक को जान पाएंगे जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है और उसके बारे में आपके दोस्तों को नहीं पता है। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं बारी-बारी से आपको सारे Tricks बताता हूं और उसे आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं Techh9 Official YouTube channel. Video को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। सबसे पहला ट्रिक क्या है, जैसे ही आप instagram की होम बटन पे आते हैं, मतलब होम पेज पे आते हैं एंड स्क्रॉल करते हैं, आप स्क्रॉल करते जाते हैं, फीड को चेक करते जाते हैं और आप ज़्यादा स्क्रॉल कर जाते हैं, आप जाते हैं कि आप ऊपर आएँ, मतलब आप होम पेज पे आएँ, सबसे ऊपर आए, टॉप पे आएँ, तो उसके लिए आपको क्या करना होता है, दोबारा से आपको पूरे को ऊपर करना होता है, मतलब स्क्रॉल करके आना होता है ऊपर। लेकिन आप जैसे ही नीचे की तरफ आएंगे, बहुत नीचे चले जाएंगे और आप चाहेंगे कि एकदम से मैं टॉप पे आ जाऊं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको दो बार होम बटन को प्रेस करना है। जैसे आप दो बार होम बटन पे प्रेस करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा और आप अगर एक बार होम बटन को प्रेस करते हैं तो आप टॉप पे आ जाएंगे, बट वहाँ पर रिफ्रेश नहीं होगा। दो बार होम बटन पे आने के बाद रिफ्रेश हो जाएगा और आपके सामने नया कंटेंट आ जाएगा। इसके बारे में काफ़ी सारे यूजर्स जानते हैं, हो सकता है आप भी जानते होंगे, लेकिन इसके आगे जो दो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ उसके बारे में आपको नहीं पता होगा। दूसरा ट्रिक क्या है, अगर आप किसी भी अकाउंट को सर्च करते हैं या फिर किसी भी चीज़ को सर्च करते हैं तो आप क्या करते हैं, सर्च आइकन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि काफ़ी टाइम लग भी जाता है एंड साथ ही साथ आपके सामने इस टाइप की रील्स, वीडियोस या फिर फीड्स आती रहती है, लेकिन यहाँ पे कीबोर्ड जो है वो ओपन नहीं हो पाता है। उसके लिए आपको दोबारा से सर्च पे क्लिक करना होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक ही क्लिक में आपके सामने कीपैड भी आ जाए और ये जो सारे चीज़ें हैं, ये चीज़ें ये नहीं आए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सर्च आइकन पे क्लिक करना है एंड होल्ड करना है। जैसे आप क्लिक करके होल्ड करेंगे आपके सामने कीबोर्ड भी आ जाएगा एंड यहाँ पे जो भी, अ, रील्स था या फिर फीड था वो नहीं है, डायरेक्ट आपके सामने सर्च का बॉक्स आ जाता है और आपके सामने यहाँ पे कीबोर्ड आ जाता है। यहाँ से आप टाइप करके जो भी चीज़ सर्च करना चाहते हैं वो डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं। जैसे आप होल्ड करेंगे, होल्ड करने के साथ ही आप सिंगल हैंड से भी कुछ भी सर्च कर पाएंगे। तो ये चीज़ें आपके समय को भी बचाएगा, साथ ही साथ आपको जो भी चीज़ सर्च करना है वो आप आसानी से सर्च कर पाएंगे। दूसरा ट्रिक ये था। तीसरा ट्रिक क्या है, अगर आपके पास मल्टीपल अकाउंट्स है, यानी आप instagram पे काफ़ी सारे अकाउंट्स को रन कर रहे हैं, एक ही डिवाइस में आपके पास दो से तीन अकाउंट्स है और आप जल्दी से जल्दी उसे स्विच करना चाहते हैं दूसरे अकाउंट में, तो उसके लिए आपको पहले क्या करना होता था, यहाँ पे हम जैसे अकाउंट के ऑप्शन पे आते थे, प्रोफाइल पे क्लिक करते थे, दोबारा से हमें प्रोफाइल पे क्लिक करना होता था एंड उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाता है कि किस अकाउंट पे आप स्विच करना चाहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड इसे होल्ड करता हूँ तो यहाँ पे ऊपर में ऑप्शन होता था जिस पे हम क्लिक करते थे और हमारे सामने जो भी अकाउंट्स थी वो आ जाती थी, तो हम इस पर क्लिक करके लॉगिन कर लेते थे। लेकिन अभी क्या है, अभी आप नीचे प्रोफाइल का ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर आपको होल्ड करना है। होल्ड करने के साथ ही आपके सामने सारी अकाउंट्स आ जाती हैं जिस पे आप क्लिक करके दूसरे अकाउंट में स्विच कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि होल्ड ना करें, डायरेक्टली बिना कुछ किए हम दूसरे अकाउंट में स्विच कर जाएं, उसके लिए आपको क्या करना है, इस प्रोफाइल के ऑप्शन में जो कि आप नीचे देख रहे हैं कॉर्नर में, इस पर आपको डबल टैप करना है। जैसे आप डबल टैप करते हैं आप नए अकाउंट में आ जाते हैं एंड दोबारा से जैसे आप डबल टैप करते हैं आप तीसरे अकाउंट में आ जाते हैं। दोबारा से आप डबल टैप करेंगे आप चौथे अकाउंट में आ जाएंगे। इस तरह से आप सिंगल हैंड से भी बिना कुछ किए आप एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में स्विच कर सकते हैं। तो ये ट्रिक पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आया क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे अकाउंट्स है जिसको मैं यूज़ करता हूँ डेली। तो अगर आपके पास भी काफ़ी सारे अकाउंट्स है जिसे आप डेली यूज़ करते हैं तो आप इस तरीके से एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में स्विच कर सकते हैं। ये तीन ट्रिक थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। आशा करता हूँ ये सारे Tricks आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इसमें से आपको सबसे अच्छा कौन सा ट्रिक लगा। आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि आने वाली इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको अपलोड होते ही मिल जाएगी। अभी के लिए टाइम मिलता है इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।